मैं <clears throat> इतिहास से थोड़ी सी बात करना चाहूँगा। भारत में जो अंग्रेज़ों के पैर जमे, वो अठारह के बाद जमने शुरू हुए थे कि जब विप्लव हुआ और अठारह के इस विवाद में नहीं जाते क्या था, मगर मोटे तौर पे जो अठारह का दिल्ली और लखनऊ बड़ा केंद्र है, ये केंद्र इस्लामी सत्ता को वापस लाने का काम था। कुछ अन्य प्रकार के झगड़े भी थे, बहरहाल यहाँ पर ऐसा ही था। अठारह के बारे में जो बिल्कुल फ़र्स्ट हैंड ड्राफ्ट है, इंफॉर्मेशन है, एक विलियम डेलरिम्पल की किताब है, द लास्ट मुगल, उसको पढ़ना चाहिए। उस समय दिल्ली में प्रेस मौजूद है, उर्दू के अखबार हैं, उनकी कट कटिंग्स, उनकी इंफॉर्मेशन उसमें हैं। और वो इस्लामियों के लिए बड़े मीठी नज़र से, बहुत मीठे हाथ से लिखी हुई किताब है, उनके विरोध में नहीं है, उससे आपको पता लग जाएगा कि क्या सच था। अठारह के बाद दिल्ली और उसके आसपास में मुगलों को बहुत बुरी तरह से अंग्रेज़ों ने मारा, बहुत कस के उनकी ठुकाई लगाई। और भारत में इस्लामी विप्लव न दोबारा खड़ा हो जाए, इसके लिए आवश्यक लगा कि हिंदू चेतना को विकसित किया जाए। इस चेतना का नाम तिलक था। तिलक अंग्रेज़ों के हाथ से निकल गए। उन्होंने घोषणा कर दी कि भारत स्वतंत्रता मेरा अधिकार है और तुम कौन, तुम बाहर निकलो यहाँ से। तो अब अंग्रेज़ मुश्किल में आ गए, तो उन्हें इस्लामी सत्ता भी चाहिए थी। उधर फ़र्स्ट वर्ल्ड वॉर के आसपास रशा एक ग्रुप खड़ा हो गया। तो भारत के यहाँ पर कोई ऐसा आधार उन्हें चाहिए था जो उनके पक्ष का होता। इसके लिए उन्होंने दोबारा से इस्लामियों को उकसाना शुरू किया। एक तरफ़ वो खिलाफत को तोड़ रहे थे, दूसरी तरफ़ इस्लाम को यहाँ मज़बूत कर रहे थे और उस मज़बूत करने की आवाज़ का नाम था इकबाल। मैं उसकी कुछ पंक्तियाँ आपको पढ़ के सुनाता हूँ कि वो किस तरह से जो उन्नीस में पाकिस्तान बना, वो एक मिनट में नहीं बन गया, उसके बीज डाले गए, उसको नर्चर किया गया, उसको पुष्पित पल्लवित होने में समय लगा। इकबाल की एक बहुत मशहूर नज्म है शिकवा, उसकी कुछ पंक्तियाँ मैं पढ़ के सुनाता हूँ आपको। ये इस्लामी चिंतन बनाया गया। अल्लाह से इकबाल कह रहा है, तुझको मालूम है लेता था कोई नाम तेरा, कुव्वते बाजुए मुस्लिम ने किया काम तेरा, बस रहे थे यहीं सुलजूक भी तूरानी भी, एलची चीन में ईरान भी, ईरान में सासानी भी, इसी मामूरे में आबाद थे यूनानी भी, इसी दुनिया में यहूदी भी थे नसरानी भी, पर तेरे नाम पर तलवार उठाई किसने, पर तेरे नाम पर तलवार उठाई किसने, बात जो बिगड़ी हुई थी वो बनाई किसने। मुसलमानों की तरफ़ से मोहम्मद कहता है, ये इकबाल कहता है, नक्श तौहीद का हर दिल पे बिठाया हमने, तेरे खं, तेरे खंजर लिए पैगाम सुनाया हमने, तू ही कह दे कि उखाड़ा दरे खैबर किसने, शहर कैसर का जो था उसको किया सर किसने, तोड़े तोड़े मखलूक खुदाबंदों के पैकर किसने, काट कर रख दिए कुफ्फार के लश्कर किसने, काफिरों के लश्कर किसने काटे, किसने ठंडा किया आतिश कदाए ईरां को, किसने फिर ज़िंदा किया तज़किरा यज़दां को। एक पूरी इस्लामी मानसिकता और उसको पूरी तरह से नर्चर कर रही थी इंग्लिश सत्ता। इसको इस धरती जिस, जिसका इस धरती, जिसका इस धरती पर अधिकार है, जो इसके उत्तराधिकारी हैं, यानी हम हिंदू, हमारी आवाज़ कौन सी थी? अंग्रेज़ों ने अपना आदमी, उन्होंने लिखा है कई बार कि गांधी is our man, उन्होंने गांधी को नर्चर किया। जब तिलक हाथ से निकल गए तो उनको रिप्लेस करने के लिए कोई आदमी चाहिए था, इसके लिए गांधी को लाया गया। अच्छा, ये काम वो कर भी सकते थे, सत्ता उनकी, मीडिया उनके पास, प्रेस उनका, वो जिसकी जिसकी चाहे ढपली बजाएँगे, जिसका ढोल बजाएँगे। तो गांधी को हमेशा प्रश्रय दिया गया और उसका नतीजा जो उन्नीस सौ सैंतालीस में विभाजन में आया, उसका कारण यही था कि हमारी जो शक्तिशाली एक भुजा बननी चाहिए थी, जो इकबाल के सामने खड़ी होती, अंग्रेज़ों के सामने खड़ी होती। सावरकर जी ने कहा है कि मुसलमान यदि हमारे साथ आते हैं, देश की स्वतंत्रता की लड़ाई के लिए कह रहे हैं, मुसलमान यदि हमारे साथ आते हैं तो मुसलमानों को अपने साथ लेकर, वो हमारे साथ नहीं आते तो उन्हें छोड़कर, और वो हमारा विरोध करते हैं तो उनसे संघर्ष करके हम हिंदू अपनी मातृभूमि की स्वतंत्रता की लड़ाई जारी रखेंगे। ये आवाज़ कि भारत किसका है, ये धरती कौन किसकी है, कौन इसके उत्तराधिकारी हैं, ये चूचू का मुरब्बा है, ये कोई धर्मशाला है, या ये वस्तुतः किसकी धरती है, ये जो स्वर था वो पहली बार भारत में राजनेताओं, राजनीति में जिन्होंने बड़ी दृढ़ता से रखा, सावरकर उनका नाम है। हुआ ये हमेशा कि जब जब राष्ट्र पर संकट आया और सावरकर जी नेतृत्व कर सकते थे, उस समय हमेशा अंग्रेज़ों ने सावरकर जी को जेल में डाल दिया, सामने आवाज़ नहीं आई। तो आज जो नीरज जी आप बात सावरकर जी की उठा रहे हैं और सावरकर बहुत बड़े पैमाने पर लोगों में बात उठ रही है, तो मैं इससे बड़ा संतुष्ट हूँ और बहुत महसूस कर रहा हूँ कि देश में एक बड़ी हिलोर आ रही है। मैं 45 वर्ष से लगभग सार्वजनिक जीवन में हूँ। सावरकर जी पर बात करने के लिए इन दिनों में कई लोगों ने मुझे अप्रोच किया और भी मैंने बहुत लोगों को सुना। ये इंडिकेशन है कि भारत में एक उबाल आने लगा है।
आखिर ऐसा नेता जो जिसके कारण से भारत का विभाजन हुआ, अंतिम प्रहार गांधी ने किया, इसी ने प्रस्ताव पारित कराया था, और फिर भारत के दोनों जो टूटे हिस्से हैं, पाकिस्तान और जो बांग्लादेश बना, इन दोनों के बीच में एक कॉरिडोर बनाने की बात, इसको लेकर आमरण अनशन पर बैठने वाला, तो इकबाल से टकराने के लिए हमको कौन सा वर्ग चाहिए? इकबाल जैसी मानसिकता, इकबाल मर गया, उसकी मानसिकता ने पाकिस्तान बना लिया, मगर जो शेष बचा भारत है उसमें इकबाल की मानसिकता आज भी है। ऐसा नहीं है कि वो मानसिकता समाप्त हो गई। जो जो मानसिकता इस देश में रहकर इस तरह के स्टेटमेंट्स हैं उस समय के जो मुस्लिम लीग के लीडर्स हैं और जिन्ना के तो खास तौर से, कि भारत में हिंदू और मुसलमान दो बिल्कुल शत्रु भाव की जातियाँ हैं, एक का नायक दूसरे का शत्रु है, दूसरे का नायक इसका शत्रु है, खान पान बिल्कुल भिन्न है, चिंतन बिल्कुल भिन्न है, इनके तीर्थ स्थान बिल्कुल भिन्न है, इनकी मानसिकता बिल्कुल अलग है और बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। तो इसके खिलाफ और इन दोनों का साथ रहना संभव नहीं है, तो साथ रहना संभव नहीं तो एक दूसरे को पदलित कर देगा, जीतेगा। तो इस संघर्ष को कौन करेगा, इसकी आवाज कौन देगा? सावरकर जी का एक बहुत प्रसिद्ध गीत है, जय स्तुते तेरी जय हो, अभ्यर्थना कर रहे हैं, उसके अंत में है, शब्द शब्द प्रयोग करते हैं वो, अधम रक्त रंजिते। मैं इसको वेद मंत्रों की तरह पवित्र मानता हूं इस गीत को। अधम रक्त रंजिते भगवती अधमों के रक्त से सनी हुई है, दुष्टों का संहार तो करना ही पड़ेगा, पूंछ हिलाकर कुंकू करके काम नहीं बनने वाला है। और ऐसे समाज के साथ जिसका जीवन दर्शन ही किताल फी सबीलिल्लाह के अल्लाह के राह में कत्ल करो, जिहाद फी सबीलिल्लाह अल्लाह के नाम पर जिहाद करो, उसकी राह में जिहाद करो, काफिरों को मारो, काफिर वाजिबुल कत्ल कहने वाली जो मानसिकता है, ये जो एक माफिया है, पॉलिटिकल माफिया, आप उसके साथ शांति से कैसे डील कर सकते हैं? गांधी का एक स्टेटमेंट है कि अगर एक आँख की कोई फोड़ दे तो उस बदले में उसकी आँख फोड़ दी जाए तो इस संसार अंधा हो जाएगा। नहीं, अगर कोई एक आँख फोड़ता है और पलट के उसकी फोड़ दी जाएगी तो आइंदा के लिए सबको ध्यान रहेगा कि आँख फोड़ने वाले की दोनों फोड़ दी जाती हैं।
शांति की रक्षा सदैव खड्ग से होती है, पौरुष के बिना नहीं होता काम। ये जो चिंतन है, पौरुष का कोई विकल्प नहीं। जो मैं एक बात कहता हूँ और कई मित्र इसके लिए मुझे कहते हैं कि आप ये बड़ी समझदारी की बात कर रहे हैं, ये मूलतः सावरकर जी के चिंतन है। राष्ट्र की रक्षा और उनके कारण से हुई भी। उन्नीस सौ सैंतालीस में विभाजन हुआ। प्रथम विश्व युद्ध में आप कभी दिल्ली में आप में से कोई देखना चाहे तो जाकर देखें, इंडिया गेट पर जो प्रथम विश्व युद्ध में लोग मारे गए हैं उनके नाम लिखे हुए हैं। अधिकतम नाम मुसलमानों के हैं।
हम्म।
कारण कि सेना में पठान थे, बलोच थे। पंजाब से जो विस्थापित निकले उन्नीस सौ सैंतालीस में, सबसे पहले उनको निशस्त्र किया बलूच आर्मी ने, फिर वही हथियार उन पर हमला करने वालों को सौंपे और जो जहाँ कोई रक्षण की व्यवस्था थी इस आर्मी ने मारा। फिर भी बच सके, इसलिए बच सके कि फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद ही सावरकर जी ने एक दर्शन दिया कि हिंदुओं का सैनिकीकरण करो, यानी हिंदू वीर बने, शस्त्र संकलन करो, शस्त्र का प्रयोग करो। ये जो चिंतन है, ये चिंतन मूलतः सावरकर जी का है।
हम्म।
और उन्होंने अंग्रेजों की सेनाओं में हिंदू भर्ती कराए। परिणाम ये निकला कि जब विभाजन हुआ तो उस समय हिंदू वर्चस्वी स्थिति में थे, इसलिए हिंदू बच पाए, अन्यथा ये जो भारत बचा भारत है इसकी भी दुर्गत हो गई होती। तो ये मूलतः हिंदुओं को वीर बनना चाहिए और इसकी, इसका मूल्य चुकाना पड़ता है। ऐसा नहीं है कि मूल्य नहीं चुकाना पड़ता। सावरकर जी परिवार के दोनों भाई अंडमान में, काला पानी में, परिवार में कोई कमाने वाला नहीं, कितना कष्ट उठाया उन स्त्रियों ने, उनकी पत्नियों ने, मगर किसी के माथे पर शिकन नहीं आई। मानसिक रूप से सैनिक हैं हम। ये जो मानसिकता है, प्रत्येक हिंदू को सैनिक बनना पड़ेगा, अन्यथा राष्ट्र बचेगा नहीं, धर्म बचेगा नहीं। इसकी रक्षा के लिए, और इसमें क्या अंतर पड़ता है? अभी उस दिन आपसे चर्चा में ही बात, ये बात आई निकली थी कि भगवान राम, भगवान कृष्ण, जिनको इतना यशस्वी और हम भगवान कह के बात करते हैं, इनका जीवन उठाकर देखिए कितना कष्ट उठाया उन्होंने।
हम्म।
चैन के छह महीने भी किसी को नसीब हुए।
तो राष्ट्र का कार्य करना है, धर्म का कार्य करना है तो उसका परिणाम, उसका मूल्य कुछ है तो देंगे।
हुँ।
मगर ये मामला हमारी पीढ़ियों का है। हमारी पुत्रियाँ, हमारी पुत्रवधु, हमारे पुत्र, हमारे पौत्र, इन सबका जीवन सुरक्षित, शांतिपूर्ण रहे तो इसके लिए वर्तमान का संघर्ष तो सन्नद्ध होकर ही करना पड़ेगा। सावरकर उस महापुरुष का नाम है कि जिसने ये चिंतन दिया, जिसने मानसिक रूप से हमको तैयार किया। और कई बार बीज उसी क्षण नहीं उगता, डल गया, मौसम नहीं है, पड़ा हुआ है, बरसों निकल जाएँगे, फिर कोई क्षण आएगा जब बरसात होगी, अखुआ फूटेगा, फिर धीरे से उसमें से मट्टी को हटाकर वो झांकेगा बीज और धीरे धीरे वृक्ष बनेगा। सावरकर उस काल में हमेशा दबोच लिए गए। अपना जो कार्य वो कर सकते थे उन्होंने लिखा है, बहुत कुछ लिखा, बहुत सारा काम किया। इस काम को करने के बाद बयासी वर्ष के आयु में जब उन्हें लगा कि अब जीवन में जितना कर सकता था, ये शरीर उस कार्य को नहीं कर सकता, इसके लिए अब नया शरीर लेना पड़ेगा, अगला जन्म। उन्होंने दवा, खाना पानी छोड़ दिया, जिसे जैन मुनि कहते हैं, करते हैं, संथारा बोलते हैं हम लोग, प्रायोपवेशन भी कहा जाता है। एक महीने तक कोई दवा, खाना पानी नहीं दिया और शरीर शांत छोड़ दिया। जितना कार्य कर सकता था ये शरीर, जितना उपयोगी था वो उतना हुआ, अब अगला शरीर चाहिए। इसके लिए बड़ी जिजीविषा चाहिए।
हुँ।
शरीर मैं का भाव हर एक में होता है, और ये तेजस्वी जी।
और मैंने तो फिर मैंने सुना है कि इनके घर के सामने ही कोई व्यक्ति था जो ये अंतिम संस्कार का जो सामान वगैरह वो बेचा करता था और जिस दिन जैसे 26 को इनका देहांत हुआ है तो 25 को उसके पास जाके इन्होंने सारा सामान अपना निकलवा के रख लिया था कि कल मैं जा रहा हूँ।
कोई बहुत तेजस्वी ऋषि की आत्मा थी, कोई विश्वामित्र जैसा ऋषि, अद्भुत अद्भुत जीवन, अद्भुत जीवन।
हुँ।
जितने कष्ट उन्होंने उठाए हैं, हम तो सोच भी नहीं सकते कि गांधी नेहरू को तो बिल्कुल मखमल की सेज पे गुलामों के बीच में रखा गया। यरवड़ा की जो जेल है, पुणे की जो जेल है, कभी जाके देखिए कि गांधी को कैसे रखा गया महलों में, क्योंकि वो he was our man, अंग्रेज कहते थे, ये थे असली लोग। और आप चंडीगढ़ में बैठे हैं, मैं, मेरे पास एक आपको जान के मज़ा आएगा, सरदार राजीव सिंह जी हैं, पंजाब के हैं, आजकल उत्तर प्रदेश में कृषि करते हैं, वो हिंदू महासभा के व्यक्ति हैं। ये जान के मज़ा आएगा आपको, हिंदू महासभा के सिख, मगर ऐसा है। उन्होंने मुझे दो पन्ने भेजे हैं सावरकर जी के बारे में कि सावरकर जी का जो पंजाब से जुड़ाव था उस पर।
हुँ।
अगर आपकी अनुमति हो तो मैं उसे पढ़ना चाहूँगा।
जी, जी।
एक छोटा लेख है। वीर सावरकर का पंजाब के साथ गहरा और लंबा संबंध रहा है। उनके जीवन के हर अंग से पंजाब जुड़ा हुआ था। मदनलाल ढींगरा, लाला लाजपत राय, लाला हरदयाल, भगत सिंह, गोकुल चंद नारंग, भाई परमानंद, के नरेंद्र और मास्टर तारा सिंह आदि इत्यादि के साथ सावरकर जी के मैत्री संबंध रहे हैं। लंदन में सावरकर जी का पंजाबियों से पहला पहल संपर्क उनके लंदन सितंबर 1906 में पहुँचने के साथ ही आरंभ हो गया था, जो अंत समय तक बना रहा। सावरकर जी पंजाब, आर्य समाज और सिखों के इतिहास से बहुत प्रभावित थे। पंजाब के इतिहास की जानकारी लेने के लिए उन्होंने हरनाम सिंह बीए से गुरमुखी सीखी थी। 1907 में उन्होंने इंडिया हाउस लंदन में गुरु गोविंद सिंह की 200वीं जन्म शताब्दी मनवाई, जिसमें लाला लाजपत राय और गोकुल चंद नारंग मुख्य वक्ता थे। उन्हें गुरु गोविंद सिंह द्वारा रचित जफरनामा पुस्तक बहुत पसंद थी और उसके कई पद उन्हें जबानी याद थे, जिनका वो अपने भाषणों में बार बार प्रयोग करते थे। दो पंक्तियाँ उसमें मतला है, चुकार हम ही हीलते दर गुजश्त, हलाल अस्त बुर्दन बशमशीर दस्त। गुरु गोविंद सिंह कहते हैं, जब सब रास्ते बंद हो जाएँ तो तलवार उठाने में कोई बुराई नहीं है। यह है देशना राष्ट्र, इससे इससे चलता ही है जिजीविषा।
हुँ।
जफरनामा का ये पद सावरकर जी को बहुत पसंद था, जिसे वो अक्सर अपने भाषणों और लेखों में दोहराते थे। अक्टूबर दो, उन्नीस सौ आठ ही, आठ, उन्नीस सौ आठ में उन्होंने सरदार अजीत सिंह के कार्यों को सराहते हुए उनके पक्ष में सभा की थी। 1908 में जब वो बीमारी के कारण लंदन अस्पताल में दाखिल थे तो उन्होंने उसी परिस्थिति में सिखों का इतिहास पुस्तक लिखी। उनकी विश्व प्रसिद्ध पुस्तक अठारह सत्तावन की क्रांति में पंजाब की घटनाओं को भी स्थान दिया गया है। 1909 में उन्हीं की प्रेरणा पाकर अमृतसर में जन्मे मदन लाल ढींगरा ने लंदन में खुफिया एजेंसी के प्रमुख कर्जन वायली की हत्या कर दी। वो बीसवीं शती के पंजाब के पहले शहीद थे। पंजाबी महिला धनदेवी इंडिया हाउस के लिए भारी संख्या में राशि देती थी और उनके कार्य कार्यक्रमों में भाग लेती थी। अंडमान में सावरकर जी जब कैद में थे, ये और जानकारी आप लोग के श्रोताओं को मिलनी चाहिए। अंडमान में अंग्रेज़ तो शासक था, वहाँ जो जेलर के और साथ के लोग थे वो मुसलमान पठान थे, वो हिंदू कैदियों को मुसलमान बनाने के कामों में लगे रहते थे। अंडमान के हिंदू कैदियों को मुसलमान बनाने में लगे रहते थे। ये जिहाद हर जगह चलता रहता है।
अंडमान में सावरकर जी जब कैद में थे तो वो वहाँ पंजाब से आए गदरी, गदर सभा और आर्य समाजी क्रांतिकारियों के संपर्क में आए। यहीं उनकी भाई परमानंद से भेंट हुई, जो उनके भविष्य के कार्यों का आधार बनी। सावरकर जी ने अपनी आत्मकथा में अंडमान में कैद भाई परमानंद के जेल में किए गए सत्याग्रह का विस्तार से वर्णन किया है। पंजाब के क्रांतिकारियों ने भारत के वायसराय लॉर्ड हार्डिंग पर तब बम से हमला किया था जब दिल्ली को राजधानी बनाने के बाद उनकी परेड निकल रही थी। रिहाई के बाद सावरकर जी जब अंडमान से छूट कर आए तो 1924 में लाला लाजपत राय उनसे मिलने आए, उनके निवास स्थान पर गए और उनकी हालत को देखकर दुखी हुए। इसी वर्ष उन्होंने कांग्रेस की ओर से अठारह क्रांति पुस्तक का संक्षिप्त रूप भी छपवाया था। भगत सिंह भी उनकी इस किताब से बहुत प्रभावित थे। यहाँ स्पष्ट करता चलूँ कि भगत सिंह को कम्युनिस्ट बताया जाता है, बिल्कुल सिरे से गलत है। भगत सिंह आर्य समाजी थे। उनके जैसे मेरे मरने के बाद मेरी लाइब्रेरी में से अगर माँ दा, दास कैपिटल निकले आए मार्क्सवाद तो मुझे मार्क्सवादी बना दिया जाए। ये ऐसा मामला है। शुद्ध घोर आर्य समाजी थे। भगत सिंह भी उनकी इस किताब से बहुत प्रभावित थे और उनसे मिलने भी गए। भगत सिंह ने इस पुस्तक की प्रति प्राप्त कर दोबारा महँगे दामों पर छपवाई थी, जिससे पार्टी फंड जुटाया जा सके और साथ ही लोगों को जागृत भी किया जा सके। भगत सिंह के अनुसार ये किताब वो बम है जो सारे एशिया से ब्रिटिश सरकार को उखाड़ फेंकने की शक्ति रखता था। दुर्गा भाभी के अनुसार इन पुस्तकों को बेचने वालों में सुखदेव सबसे आगे थे। भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु, उनमें से सुखदेव का ज़िक्र है। उन्होंने पुस्तक की सबसे अधिक प्रतियाँ बेची थी। सावरकर ने भगत सिंह पर एक कविता भी लिखी थी। पंजाब की लंगर परंपरा की तर्ज पर उन्होंने महाराष्ट्र में सामूहिक भोज का आयोजन करना आरंभ किया। ये जो अछूतोद्धार गांधी ने पकड़ा है ना, मूलतः सावरकर जी का है। सावरकर, अंबेडकर और मास्टर तारा सिंह, ये बहुत गंभीर बात है, ये ध्यान में आनी चाहिए। 1933-34 में भीमराव अंबेडकर सिख धर्म धर्म स्वीकारने की इच्छा रखते थे। इसे लेकर वो सावरकर और सिख नेताओं से मिल रहे थे। सावरकर जी भी दलितों के सिख समाज में सम्मिलित होने के समर्थक थे। तभी वो मास्टर तारा सिंह के संपर्क में आए। ये अभी बात गुपचुप तरीके से चली रही थी कि इसकी भनक गांधी को लग गई और उन्होंने बिना किसी से अनुमति लिए न सिर्फ़ इसे सार्वजनिक कर दिया, अपितु ज़ोर शोर से इसका विरोध करना भी आरंभ कर दिया। सिख नेताओं में भी हरिजनों को अमृत छकाने को लेकर मतभेद पैदा हो गए, जिससे आखिरकार ये प्रयास विफल हो गया। गांधी के पापों में एक ये भी है। सावरकर जी और तारा सिंह जी को इस, इसे लेकर काफ़ी निराशा आई, किंतु फिर भी उनके अकाली नेताओं से संबंध बने रहे।
हिंदू महासभा के अध्यक्ष 1937 में भारतीय राजनीति में उतारने उन्हें, यानी सावरकर जी को उतारने वाले परमानंद, भाई परमानंद भी पंजाबी थे, वो हिंदू महासभा के अध्यक्ष थे।
हुँ।
भाई परमानंद ने ही उन्हें देशभक्तों के युवराज की वर्दी दी थी। हिंदू महासभा के अध्यक्ष बनने के बाद उनके प्रथम दौरों में पंजाब भी शामिल था। और तफसील से आएगी, यहाँ मैं भाई परमानंद के बारे में कुछ आपको जानकारी देता चलूँ। दिल्ली में जो कोई श्रोता सुन रहे हैं और उनकी दिलचस्पी हो तो दिल्ली में जो बिरला मंदिर है, इससे बिल्कुल लगा हुआ हिंदू महासभा का भवन है। कभी जाकर देखिए उसको। इस भवन के पीछे की भूमि जो बाद में गांधीवध के समय में गवर्नमेंट ने छीन ली, ये जो पीछे एक लंबा पार्क है, स्वर्ण जयंती पार्क कहलाता है, ये सारा पार्क इसके अंदर था। भाई परमानंद ने उस समय भी सैकड़ों करोड़ की संपत्ति हो गई है।
अच्छा।
हिंदू महासभा को अपनी सारी संपत्ति वहाँ की दे दी थी। जो हिंदू महासभा भवन है, ये मूलतः भाई परमानंद का दिया हुआ है, भाई महावीर के पिता। और ये जो गुरु तेग बहादुर के साथ जो बलिदान हुए हैं चार लोग, उनमें से एक के वंश के हैं, उस परंपरा के लोग हैं ये।
हुँ।
सावरकर जी मूलतः इकबाल के खिलाफ, इस्लामी चेतना के खिलाफ, इस्लामी आक्रामक के वो बाज अपने नाखून दिखा रहा है, परतोल रहा है, हमला करना चाहता है, और इधर इस गाल पे थप्पड़ मार तो वो वाले आगे कर देंगे, इस तरह की बातें करने वाले लोग हैं। ये आवाज थी जो उसका मुकाबला कर सकती थी। चलिए, उस काल में उसको दबा दबोच लिया गया। जैसा हुआ, देश का विभाजन हो गया। अब उस इस देश के और 36 टुकड़े करने के षड्यंत्र हो रहे हैं, मगर सोशल मीडिया एक ऐसा माध्यम है जो पहले नहीं था, अब हमारे पास आ गया है। तो ऐसी वीरता वाली वाणी, ऐसी तेजस्वी मानसिकता, इसको हम आगे बढ़ा रहे हैं और इसकी जो मूल देशना है, ये देशना सावरकर जी की है। उत्तर भारत के मित्रों को इस बात को समझना चाहिए कि वीरता का जो बिरवा है, जो उस बीज तब लगाया था, पुष्पित पल्लवित नहीं हुआ, वो अब पुष्पित पल्लवित हो रहा है।
हुँ। हुँ।
हम लोग जो बात कर रहे हैं उसका कारण यही है कि राष्ट्र फिर संकटों में है और इस संकट से इसका निदान अधम रक्त रंजिते अधमों के रक्त से रंजित होगी, तभी भारत माता विजयी होगी। ये जो परम वैभव ने तुम्हें तत्स्वराष्ट्रम है, ये परम वैभव ऐसे नहीं आएगा कि हमने बोल दिया और आ गया। इसके लिए बहुत झाड़ झंकार काटने पड़ेंगे, साफ करने पड़ेंगे, तब मार्ग प्रशस्त होता है। तो ये जो लैंप पोस्ट है, जो लाइट हाउस है, ये सावरकर हैं।
महाराष्ट्र में ढेरों लोग महाराष्ट्र की अस्मिता का हिस्सा हैं छत्रपति शिवा। शिवाजी के बारे में एक शब्द कोई बोल दे तो सर फाड़ दिया जाए उसका। मगर सावरकर ऐसे हैं कि उन्होंने शिवाजी तक को रगड़ा है अपनी पुस्तक में। शिवाजी के जीवन की एक घटना है कि गौहर बानू पकड़ ली गई सूबेदार की पुत्रवधु। कथा यह है कि शिव छत्रपति ने उनको देखकर कहा, दरबार में लाई गई तो कहा कि काश मेरी माँ भी आप जैसी सुंदर होती तो मैं भी आप जैसा सुंदर होता। छत्रपति की इस बात के लिए आलोचना की है उन्होंने, और जिस पुस्तक में आलोचना है उसके संपादक के नीचे पाँच टिप्पणी है कि संपादक का विद्वान लेखक की बातों से सहमत होना अनिवार्य नहीं है। ये नहीं कहा सहमत नहीं है, अनिवार्य नहीं है।
हुँ।
कारण यही है, उन्होंने सीधे लिखा है इस बात को कि जिन्होंने सदियों से हमारी माताओं और बहनों के साथ दुष्टता की, अत्याचार किए, इसको तो सैनिकों को सौंप देना चाहिए था, भूखे भेड़ियों की तरह इस पर टूटना पड़ना चाहिए था, जिससे इस्लामियों को पता लगता कि तुम्हारे साथ भी हो सकता है, तुम जो दूसरों के साथ करते हो। शठे शाठ्यम समाचरे।
हुँ।
और इस बात को लेकर महाराष्ट्र के किसी एक व्यक्ति ने चू नहीं की कि छत्रपति के बारे में बोल रहे हो, क्योंकि उनका दर्शन, उनका चिंतन, उनका जो एक बौद्धिक प्रताप है वो अक्षुण है। वो बिल्कुल वेद का ऋषि बोल रहा है कि जिसके सामने किसी की मजाल नहीं है कुछ कह दे। उनका अध्ययन किया जाना चाहिए, उनका सारा साहित्य उपलब्ध है, गीत उनके हैं। ये जिस गीत का मैं जिक्र कर रहा हूं इसको लता जी ने गाया है।
अच्छा।
जयस्तुते। हाँ, उनके भाई हृदयनाथ मंगेशकर ने इसकी धुन बनाई है।
हुँ।
सावरकर मराठों के हृदय में उतरे हुए हैं। मैं बात कर रहा हूं और मेरे रोंगटे खड़े हो रहे हैं सावरकर जी के बारे में बात करने में कि ये ऐसा तेजपुंज है कि मेरे जैसे सामान्य व्यक्ति को इसके चरणों में पुष्पांजलि प्रस्तुत करने का अवसर मिल रहा है।
हुँ।
ये गौरव का विषय है राष्ट्र के लिए। ये राष्ट्र में बदलाव आ रहा है।
हुँ।
सावरकर पर चर्चा का मतलब है कि पौरुष विकसित होगा,
हुँ।
निश्चित रूप से विकसित होगा, खड्गहस्तम होंगे, और यही उस, उनकी देशना है।